ओम गर्वय पतनमा शादी नवरातरी इस वश 15 ओक्टूबर 2023 से प्रारंब हो रहे हैं संपूल दिन चित्रा और वैधिती होने के कारण कलस सापन निशेद होगा इसलिए सिर्फ अभिजीत मूरत में ही कलस सापन किया जा सकता है जो कि 11 बच के 36 मिनट से लेके 12 बच के 23 मिनट तक ही रहेगा इस वश मातारानी हाथी पे सवार होके आ रही है और जब जाएंगी तो बैसे पे सवार होके जाएंगी हाथी की सवारी शुप संयोग लेके आ रही है धन वैभव लेके आ रही है खुशिया लेके आ रही है एश्वर का संकेत मिल रहा है परंतु जब मातारा और भक्ती से रखिएगा और भूल चुके लिए शमा अवशे मांगेगा ताकि जब माता रानी जाए तो आपके उपर कोई भी नकारात्म को उर्जा आपके उपर ना आए आईए बात करते हैं कि किस तरीके से कलसापन किया जाता है और पूजा अचना की जाती है इसे सुपह जल्दी उठना चाहिए जल्दी उठे के नए वस्त्र धारन करने चाहिए इशांड कोंड में एक पट्रा बिचाना चाहिए या मंदल सापित करना चाहिए उस पट्रे के उपर लाल वस्त्र बिचाने चाहिए, उसके उपर मातारानी का स्वरूप को बिचाना चाहिए या उनकी मूर्ती को सापित करना चाहिए, मूर्ती को लाल वस्त्र या मातारानी को लाल वस्त्र अरपित करने चाहिए और फूल गंद, सुगंद, फल फूल मेवा चड़ाना चा कमल गट्टे डाले जाते हैं कोडी डाली जाती है साथ में एक सिक्का अवश्य डालना चाहिए और एक सुपारी अवश्य डालने चाहिए इसके बाद उसके उपर आम के पते लगा देने चाहिए और फिर उसके उपर नारियल पधार देना चाहिए नारियल को लाल कपड़े म लग इसके रखना चाहिए और साथ में उसके वबर मॉली या रक्षा प्रत्रीर बाद को अकृष्षा को अकंड जला देना चाहिए और आप पूरी शद्रा और भक्ति के सार्थ पुझा अचना किजे आप एक और चीज़ का संकल्प ले सकते हैं वो संकल्प होता है कि आप मंत्र चारण का संकल्प लेख सकते हैं 11,000 मंत्र, 21,000 मंत्र, 31,000 मंत्र जिती आपकी श्रदा बगती हो उत्ते मंत्र का संकल्प ले सकते हैं उसको 9 दिन में डिवाइड करके क्योक्ति माला का जाप करिए आंग रिंग लिंग चामुंडाय विछे इस मंत्रे का जाप सारी सिध्या लेकर आता है साथ में घर के अंदर जो नकारात्मक उज़ा होती है नेगिटिवटी होती है उसको भी दूर करता है मातारानी के के पदिश्टिया आप सब पेबर से उप आपसे बिदा लेती हूँ ओम नमशाय शुची सदा साहिट चैमाता दें